शुरुआत करते हैं सबसे सिंपल टॉपिक जो हमारे पास है स्प्रिंग। स्प्रिंग हमारे पास इस तरीके से होती है, आपको पता होगा उसकी एक नेचुरल लेंथ होती है। अब या तो मैं उसको खींच दूंगा तो वापस फोर्स लगाएगी, या फिर मैं उसे कंप्रेस कर दूंगा तो फिर वापस वो अपनी नेचुरल लेंथ में आने की कोशिश करेगी। तो मान लो इसको मैंने यहाँ से इस तरफ इस तरीके से खींचा है एक्स अमाउंट से, तो ये वापस आने के लिए फोर्स लगाती है इस तरफ, इसमें फोर्स आ जाएगा। फोर्स की जो वैल्यू होती है वो होता है मैग्नीट्यूड में, उसकी वैल्यू होती है एक एक्स के वो प्रोपोर्शन होती है, तो उसको हम बोलते हैं के एक्स। यहाँ पे डायरेक्शन क्योंकि उल्टा है तो इसको मैं लिख दूंगा माइनस के एक्स। सिमिलरली यहाँ पे अगर मैंने इस तरफ कंप्रेस किया है तो इसमें फोर्स लग जाता है इस तरीके से फोर्स लगेगा, जिसकी वैल्यू अगेन हो जाएगी माइनस के एक्स। माइनस क्यों आता है? देखो एक्स इधर है तो फोर्स इधर लगता है, एक्स इधर है तो फोर्स उधर लगता है, ऑपोजिट डायरेक्शन में लगता है। तो स्प्रिंग की बस एक ही क्वेश्चन है, F is equal to minus K X, दोनों यहाँ पर वेक्टर इस तरीके से हो जाएंगे। स्प्रिंग के केस में एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि मान लो हमारे पास स्प्रिंग में जो भी फोर्स लगता है, है ना, अगर यहाँ पर इस तरीके से फोर्स है एफ, उसको मैंने दबा दिया होगा तो वापस बाहर आने के लिए फोर्स लगा रही होगी, तो इस एंड पे भी उतना ही फोर्स लगेगा। तो force is at both ends, F is at both ends. आप यहाँ पे भी देख सकते हो, अगर यहाँ पे स्प्रिंग वापस आने के लिए इधर फोर्स लगा रही है तो उसने दीवार को भी अपनी तरफ खींचा होगा। यहाँ पर इस ब्लॉक पे इधर फोर्स लगा रही है तो इस दीवार को भी इस तरीके से पुश किया होगा। एक्शन रिएक्शन पेयर यहाँ पर आप इस तरीके से देख सकते हो। ऑलराइट, इसके कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। System as shown in figure is in equilibrium at rest. The spring and string are massless. Now the string is cut. तो हमारे पास यहाँ पे एक स्ट्रिंग थी, इसको बीच में से काट दिया। The acceleration of the mass 2m and m just after the string is cut will be. तो इसको आपको इस तरीके से समझना है, स्प्रिंग में जो फोर्स लगता है वो इसलिए लगता है क्योंकि उसमें कुछ एक्सटेंशन है, है ना। तो अभी यहाँ पर स्प्रिंग थोड़ी सी हमारे पास नीचे खींची हुई है, है ना, इनके कारण इन्हें थोड़ी सी खींच रखी होगी नेचुरल लेंथ के कंपेयर करोगे तो। लेकिन जैसे ही मैं इसको काट दूंगा तो इसके ऊपर कुछ फोर्सेज डिसबैलेंस हो जाएंगे, तो ये ऊपर जाने के लिए इसमें कुछ एक्सेलरेशन मान लो आ जाता है। लेकिन क्या जिस इंस्टेंट पे काटा ये थोड़ा भी ऊपर गया? नहीं। तो ये इसका लेंथ जो खींची हुई है वो चेंज नहीं हुई है, इसका मतलब फोर्स भी चेंज नहीं होएगा। इस तरीके से आप इसे सॉल्व कर सकते हो। वीडियो को पॉज करो और ये बहुत ही अच्छा कंसेप्चुअल सवाल है, इसलिए इसको सॉल्व करो। क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। कैसे है इसे सॉल्व करते हैं? पहली बात तो हम देखेंगे जिस वक्त इसको काटा नहीं है उससे पहले स्प्रिंग में फोर्स कितना रहा होगा। तो यहाँ पर देखो आप इसको ऐसे सिस्टम मान सकते हो, इसके ऊपर नीचे की तरफ लगा होगा टोटल थ्री एम जी, दोनों का मास मिला करके थ्री एम है, तो इसमें थ्री एम जी नीचे फोर्स लग रहा था, लेकिन ये नीचे तो नहीं मूव है, यानी कि स्प्रिंग में जो फोर्स था, है ना, एफ की वैल्यू थी थ्री एम जी। इसके बाद यहाँ पर हमने कर दिया कटिंग रस्सी की। ऑलराइट, रस्सी को काट दिया। जैसे ही रस्सी को काटा, इस ब्लॉक के ऊपर देखो टोटल फोर्स कितना है। अब ये तो हवा में झूलता हुआ फ्री टू मूव है ना, तो एक्चुअली ये तो फ्रीली फॉल होगा, तो इसका एक्सेलरेशन तो मुझे वैसे ही पता चल गया, इसका एक्सेलरेशन हो जाने वाला है जी। इसके एक्सेलरेशन के साथ क्या होगा, देखो अभी स्प्रिंग मूव नहीं हुई है, स्प्रिंग वहीं की वहीं है, तो स्प्रिंग अभी भी उतना ही फोर्स लगा रही होगी थ्री एम जी, लेकिन इसके ऊपर मास जो लग रहा है वो लग रहा है ग्रेविटी के कारण फोर्स लग रहा होगा टू एम जी। तो इसके ऊपर देखो डिसबैलेंस हो गया है फोर्स का, तो अब इसके ऊपर नेट इस तरफ कुछ इसका एक्सेलरेशन आ जाएगा। कैसे बोल सकता हूँ मैं, three M G minus two M G will be equal to two M times A, इसका मास कितना है टू एम। यहाँ से हमें पता चल जाता है acceleration is equal to three minus two one by two G, यानी कि जी बाई टू। तो इस वाले का जी बाई टू अपवर्ड हो जाएगा, है ना, इसका होगा जी बाई टू अपवर्ड्स और इसका हो जाएगा नीचे की तरफ G, which is option number A is the correct answer. बहुत ही अच्छा और कॉन्सेप्चुअल ये सवाल था। Combination of spring, springs में यूजुअली बहुत सारी स्प्रिंग इधर उधर जोड़ दी जाती है, फिर आपको उसका इक्विवेलेंट स्प्रिंग कांस्टेंट निकालना होता है। यानी कि अगर हमारे पास मान लो ये दो स्प्रिंग इस तरीके से जुड़ी हुई हैं, इन दोनों को हटा करके इनकी जगह मैं एक सिंगल स्प्रिंग लगाऊं तो उसका इक्विवेलेंट स्प्रिंग कांस्टेंट कितना होगा, इसके फॉर्मूले को हम डराइव नहीं करना चाहेंगे। हमारे पास पहला कॉम्बिनेशन है सीरीज कॉम्बिनेशन। इस तरीके से यहाँ पे दो स्प्रिंग सीरीज में लगी हैं, दो की जगह हो सकता है बहुत सारी लगी हुई हो। यहाँ पर हमारे पास क्या होता है, हर स्प्रिंग में जो फोर्स होता है वो सेम होता है। यहाँ पे देखो फोर्स सेम होता है, तो K one X one will be equal to K two X two will be equal to K equivalent. अगर मैं इसको एक इक्विवेलेंट उससे रिप्लेस कर दूंगा, फिर यहाँ से आप डेराइव कर सकते हो, लेकिन हमारे पास इफेक्टिवली जो रिजल्ट आया था वो सीधे सीधे लिखा है one upon K equivalent will be equal to one upon K one plus one upon K two plus one upon K three आ जाएगा। यहाँ पर अगर तीन स्प्रिंग है तो इस तरीके से आप ऐड करते चलो। स्पेशल केस हमारे पास मान लो दो ही हैं, तो यहाँ पे आप एलसीएम ले लोगे तो आ जाएगा हमारे पास K equivalent is equal to K one K two upon K one plus K two. तो ये बहुत जगह यूज़ होता है। Next is parallel combination. Parallel combination में क्या चीज़ सेम होगी, अगर मैं इसको एक्स अमाउंट से खींचता हूँ तो ये भी एक्स एक्सटेंड होएगी, ये भी एक्स एक्सटेंड होएगी। इसमें जो फोर्स लगता है वो जाएगा के वन एक्स, इसमें फोर्स लगता है वो जाएगा K two X, total force जो हो जाता है वो दोनों को ऐड कर दोगे। तो यहाँ पर हमारे पास जो के इक्विवेलेंट की वैल्यू आती है वो आती है K equivalent is equal to K one plus K two plus K three. इस तरीके से आप ऐड करते चलो। फिर एक एंटी पैरेलल कॉम्बिनेशन जिसको बोल दिया जाता है, ये भी एक्चुअली दिखता ही एक्चुअली सीरीज में है, लेकिन होता ये पैरेलल में है। इसको कैसे समझे, मान लो यहाँ से मैं इसको एक्स अमाउंट इस तरीके से डिस्प्लेस करता हूँ, तो ये वाली स्प्रिंग में जो एक्सटेंशन होगा वो इस तरीके से एक्स होगा और ये फोर्स लगाएगी minus K X, minus K one X.
अगर इस स्प्रिंग को मैं देखूं तो ये इस तरफ फोर्स लगाएगी के टू एक्स, और ये एक्चुअली दोनों आप देखोगे तो इसी तरीके से काम कर रही होती है, है ना। दोनों का फोर्स का डायरेक्शन इसी तरफ आ जाता है और दोनों में एक्सटेंशन भी सेम होता है, तो सेम यही वाली चीज़ यहाँ भी हो रही होती है, तो सेम फॉर्मूला यहाँ भी काम आ जाता है। हमारे पास के इक्विवेलेंट की वैल्यू आ जाती है K one plus K two. Anti parallel क्यों बोलते हैं, ये इधर जा रही है तो ये वाली इधर आ रही है, एक में इलोंगेशन हो रहा है तो एक में कंप्रेशन हो रहा है, इसलिए एंटी पैरेलल इसको लेट से बोल दिया जाता है। इसका एक बहुत अच्छा सवाल सॉल्व कर लेते हैं। Find the equivalent spring constant. तो यहाँ पे कैसे पता करना है, देखो यहाँ पर हमारे पास ये तीनों पैरेलल में लगी हुई हैं, फिर ये दोनों पैरेलल में है, ये तो खैर अकेली है, फिर ये जहाँ इसका जो इक्विवेलेंट आएगा और ये इसका इक्विवेलेंट और ये ये तीनों फिर सीरीज़ में हमारे पास लगी हुई हैं। तो फॉर्मूले लगाते जाओ, सबकी वैल्यू के है। वीडियो को पॉज करो, सॉल्व करके बताओ इसका आंसर क्या आता है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है सिक्स के बाई इलेवन। कैसे आया देखो, बहुत ही आसान। ये तीनों लगी हुई हैं पैरेलल में, तो इन तीनों का जो के इक्विवेलेंट आएगा उसकी वैल्यू आ जाएगी थ्री के। इन दोनों का जो इक्विवेलेंट होएगा उसकी वैल्यू होगी टू के। ये तो खैर है ही खुद के। अब हमारे पास इस तरीके से तीन स्प्रिंग्स आ चुकी हैं, है ना, तो ये लगी हुई हैं सीरीज़ में। इनका जो इफेक्टिवली मैं एक सिंगल स्प्रिंग से जब इसको रिप्लेस करूंगा, है ना, उसको बोलूँगा के इक्विवेलेंट। तो वन अपॉन के इक्विवेलेंट क्या कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, अब सीरीज़ वाला फॉर्मूला लगा रहा हूँ क्योंकि ये तीनों सीरीज़ में आ चुके हैं। One upon K equivalent will be equal to one upon K one की वैल्यू है three K plus one upon two K plus one upon K. यहाँ पे आप एलसीएम ले लोगे तो नीचे आ जाएगा सिक्स के, ऊपर आ जाएगा two plus three plus six, K equivalent की वैल्यू आ जाएगी सिक्स के अपॉन इलेवन, और यही हमारा आंसर है। बहुत ही अच्छा सा ये सवाल था। स्प्रिंग में बहुत सारे सवाल इस तरीके के आ जाते हैं कि हमारे पास एक स्प्रिंग है, उसको हमने यहाँ से काट दिया, ये है मान लो एल वन और ये है हमारे पास एल टू, तो कुछ रेशियो में हमने इसको काट दिया है। तो अब इसका एक अलग स्प्रिंग नहीं बन जाएगी, ये एक दूसरी स्प्रिंग बनेगी, दोनों के कुछ स्प्रिंग कांस्टेंट होगा, इसका होगा के वन, इसका होगा के टू। तो वो किस तरीके से आप सॉल्व करोगे, मान लो ये है के वन, ये है के टू। तो यहाँ पर हमें जो चीज़ का ध्यान रखना होता है वो होता है K into L is always constant, ठीक है, के इंटू एल कॉन्स्टेंट हो जाता है। अब देखो यहाँ पर के वन इंटू इसकी लेंथ कितनी है, एल बाई थ्री, तो यहाँ पर मैं सॉल्व करना अगर इसको शुरू करूँ तो मैं लिख दूंगा यहाँ पर था के और L, K L is equal to K one L by three, तो मुझे के वन की वैल्यू आ जाती है सीधे सीधे थ्री एल, इस तरीके से पता चल गया।
इस वाली स्प्रिंग के लिए मैं क्या लिख सकता हूँ, K L is equal to K two into two L by three. यहाँ पर हमारे पास एल से एल कट जाएगा, हमारे पास के टू की वैल्यू आ जाती है थ्री इंटू के अपॉन टू। और आप ध्यान से देखो ये दोनों स्प्रिंग एक्चुअली सीरीज़ में लगे, आप इनके ऊपर सीरीज़ वाला फॉर्मूला लगा दोगे ना फिर से, कौन सा सीरीज़ वाला formula, one upon K equivalent is equal to one upon K one plus one upon K two, तो उससे आपको फिर से जो स्प्रिंग कांस्टेंट मिलेगा एक्चुअली वो यही मिल जाएगा, क्योंकि फिर से इफेक्टिवली हम इसी स्प्रिंग को बना देंगे। तो इस तरीके से आपको ये cutting of spring भी आना चाहिए, इस पर भी बहुत सारे क्वेश्चंस में छोटे छोटे पार्ट्स में सेगमेंट में इसका यूज़ करना होता है। स्प्रिंग का ये छोटा सा वीडियो जो आपने देखा वो एक्चुअली एक छोटा सा पार्ट, एक छोटे से crash course का, जहाँ पे सब कुछ छोटा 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 हो रहा है, लेकिन सिलेबस पूरा कंप्लीट कराया गया है with absolutely important previous years questions and conceptual questions. इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसको ज़रूर देखो और जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो बहुत अच्छे से फोड़ना वहाँ पे। लेकिन उससे पहले मेरे Vlogging Channel को सब्सक्राइब करो, क्योंकि मैं आजकल क्या फोड़ा फाड़ी मचा रहा हूँ वो आप वहाँ पे देख सकते हो। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस क्यू आर कोड को स्कैन करके कुछ अमाउंट डोनेट करो ताकि मैं और भी अच्छा कंटेंट आपके लिए बना के ला पाऊँ। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।